Welcome to my YouTube channel Lipsa knitting corner. पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि किस तरह से हमने मशीन के साथ इस गले की कटिंग की थी, साथ ही हमने हाथ से किस तरह से इस वी शेप गले की पट्टी बनाई थी। आज हम इसके मुंढे की पट्टी बनाएंगे। तो मुंढे की कटिंग तो देना मैंने आपको बता ही दिया था। अब हम इसकी पट्टी किस तरह से बनाएंगे और किस तरह से हम फंदे उठाएंगे वो देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो इसके लिए जहाँ से हमारा ये मुंडा स्टार्ट हो रहा है वहाँ से हमने इस तरह से फंदे उठाने हैं एक नीडल में। ये चीज़ मैं beginners के लिए बता रही हूँ कि इस तरह से फंदे उठा सकते हैं beginners. और इस तरह से यहाँ सेंटर तक 55 फंदे मैंने उठाने हैं और उसके बाद भी आगे 55, मतलब टोटल 110 फंदे मैंने इस मुंडे के लिए उठाए हुए हैं। और कितनी हाइट के लिए कितना लंबा मुंडा बनाना है उस हिसाब से ही ये फंदे उठाए जाते हैं। ये चीज़ तो हो गई beginners के लिए, लेकिन जो एडवांस लेवल के हैं तो वो इस तरह से भी फंदे उठा सकते हैं। मतलब जिस धागे के साथ हमने मुंडा बनाना है उस धागे को बुनाई करते हुए भी फंदे इस तरह से उठाए जा सकते हैं। लेकिन जो beginners हैं उनसे कई बार ये फंदा छूट जाता है, उनसे उठाया नहीं जाता है, तो वे जिस तरह से मैंने पहले बताया उस तरह से उठा सकते हैं। तो जैसे आपको इजी लगे उस ढंग से आप इन फंदों को उठा सकते हैं। और ये फंदे बिल्कुल हमने लय में उठाने हैं, इनमें ना कोई ज़्यादा गैप होना चाहिए और ना ही ये ज़्यादा नज़दीक होने चाहिए। तो बहुत ही ध्यान से हमने इनको लाइन वाइज उठा लेना है। तो इन फंदों को हमने इसी तरह से यहाँ तक 55 और उससे आगे भी 55 उठा लेना है, टोटल 110 करके। और उसके बाद जैसे कि हमने बॉर्डर बनाया हुआ है, एक फंदा उल्टा एक सीधा, तो उसी तरह से हमने इन सभी फंदों को बना लेना है।
एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा करते हुए मैंने इस बॉर्डर को बना लिया है। जितनी लंबाई मैं इसकी रखना चाहती हूँ उतना। और इसको बनाने के बाद हमने इसकी घटाई दे देनी है। घटाई आप किस तरीके से देना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप सिंपल घटाई देना चाहते हैं तो सिंपल भी दे सकते हैं, डिज़ाइनर घटाई देना चाहते हैं तो आप इसमें डिज़ाइनर घटाई भी दे सकते हैं। मैं यहाँ बिल्कुल सिंपल तरीके से घटाई दे रही हूँ। तो सिंपल तरीके से घटाई देने का तरीका ये है कि इस तरह से बुनाई कर लें और जो पिछले वाला फंदा है इसके ऊपर से इसको उतार दें। एक बार फिर से देख लें कि हमने इस तरह से इस फंदे को बुनाई करना है और जो पिछले वाला फंदा है उसको इसके ऊपर से उतार देना है। ये घटाई करने का सबसे आसान तरीका है और beginners के लिए ये बहुत ही इजी रहेगा। और उसके बाद अगर डिज़ाइनर घटाई आप करना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो पे विज़िट करके देख सकते हैं कि किस तरह से बिना सिलने वाली सुई की हेल्प के भी हम डिज़ाइनर फंदों की घटाई कर सकते हैं। और साथ ही जो हमारे पास सिलने वाली सुई होती है उसकी हेल्प से भी हम डिज़ाइनर फंदों की घटाई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ फंदों की घटाई कर ली है और इन फंदों की घटाई करने के बाद हमारे Munde ki Patti बनकर तैयार हो गई है। अब हमने इसको सिलाई करना है। इसकी सिलाई करने के लिए मैं यहाँ मैरून धागा यूज़ कर रही हूँ। जैसे कि मैंने इस स्वेटर को अलग-अलग कलर के साथ बनाया है, तो अगर मैरून धागे के साथ हम इसको सिंपल तरीके से सिलाई करेंगे तो ये मैरून धागा हमारा बाहर की तरफ दिखेगा। तो हमने बहुत ही ध्यान से इसको सिलाई करना है। इस तरह से हमने नीडल को डालना है और बाहर की तरफ निकाल देना है। अब हमने दूसरी तरफ जाना है और दूसरी तरफ भी हमने इसी तरह से नीडल को इन फंदों के बीच में इस तरह से डालना है और बाहर की तरफ खींच लेना है। इससे जो हमारा महरून धागा है वो बाहर की तरफ बिल्कुल नहीं दिखेगा और बिल्कुल सफाई के साथ हमारी यहाँ सिलाई हो जाएगी। तो फिर से ध्यान से देखिए कि इस तरह से हमने नीडल को डालना है और फिर उसके बाद इसको निकाल लेना है। दोनों ही साइड हमने अलग-अलग बार नीडल को डालना है।
तो इस तरह से सिलाई करने पर हमारा ये मैरून धागा बाहर की तरफ नहीं दिखता है और हमारी सिलाई बिल्कुल साफ तरीके से आती है। तो इसी तरह से हमने इस पूरी की पूरी स्वेटर को सिलाई कर लेना है। यहाँ इस कलर में हमारा मैरून धागा बिल्कुल भी ऊपर की तरफ नहीं दिख रहा है और ये बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है, मतलब इसकी जो सिलाई है वो बहुत ही साफ तरीके से हमें नज़र आ रही है। इसी तरह से यहाँ जो हमारे पास लाइट कलर का धागा है, इसमें भी अगर हम इस तरीके से सिलाई करते हैं तो इसमें भी हमारा ये मैरून कलर का धागा ऊपर की तरफ नहीं दिखाई देगा, बल्कि ये बिल्कुल वैसा ही दिखाई देगा जैसा ये हमने यहाँ लाइम कलर का यूज़ किया हुआ है। सिलाई करने के बाद हमारी ये Half Sweater जो कि मैंने बची हुई ऊन से बनाई है वो बनकर तैयार हो गई है। तो आपको पता चल ही गया होगा कि किस तरह से हमने Munde ki Patti को बनाना है, किस तरह से हमने मुंडे के फंदों को उठाना है और किस तरह से हमने एक ही कलर के साथ इसकी सिलाई करनी है। साथ ही ऐसी सिलाई करनी है कि वो बाहर की तरफ हमें ना दिखे। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं या फिर मुझे insta पे भी फॉलो कर सकते हैं। insta का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। Thank you.